हेलो डियर नर्सिंग ओफिसर एस्पिरेंट्स, मैं तरुन से नहीं आप सब का स्वागत करता हूँ टी एसल में आज हम एक बहुत ही इंपोर्टेंट टोपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं माइक्रो बाइलोजी का टोपिक है स्टेनिंग, जी हाँ, ग्राम स्टेनिंग से हम बात करने जा रहे हैं जो कुछ की पॉइंट्स मैं यहाँ पर बता रहा हूँ उनको आपको ध्यान रखना इससे बाहर के उसल नहीं जाएगा बात है 1884 की क्रिस्चन ग्राम ने सबसे पहले बेक्टिरिया आज को दो पार्ट में डिवाइड किया ग्राम पोजिटिव बेक्टिरिया और ग्राम नेगेटिव बेक्टिरिया तो इसके क्या steps हैं उसके regarding हम बात कर रहे हैं सबसे पहले हम culture के लिए sample लेंगे जैसे ही हम sample लेंगे उसको slide के उपर fix कर लेंगे slide में fix कैसे करेंगे कि हम split lamp काम मिलेंगे slide पे fix हो जाएगा जो भी हमने smear preparation किया है वो fix हो गया fix होने के बाद इस slide के उपर हम डालेंगे एक dye जो है crystal violet और ध्यान से समझेगा 60 second के लिए ये dye हम डालेंगे crystal violet जो एक violet color किये जैसे ही dye 60 second के लिए dye लेंगे उसके बाद slide का हम inspection करेंगे तो हमें जो bacteria दिखेंगे माना कि slide पे हमने 4 bacteria लिया ऐसे माल लेते हैं कि 2 gram positive और 2 negative ये आपको screen पे दिख विरा होगा तो ये 4 के 4 bacteria blue color के हो जाएंगे क्यों हो जाएंगे क्योंकि इसकी cell wall के अंदर क्या चला गया है dye चली गई तो crystal violet हमने administer की थी ठीक है आगे हम क्या करेंगे इसी slide के उपर हम डालेंगे iodine तो iodine भी cell wall के अंदर जाएगा और वो crystal violet के साथ में bond बना लेगा तो iodine और crystal violet एक बहुत tight bond बनाएगा जिससे ये cell wall से बाहर नहीं आ पाएगा और आप देखेंगे कि अभी भी slide हम देखें तो चारो के चारो बेक्टिरिया blue color के ही आपको दिखाए देगे आगे बात करते हैं कि हम इसको tap water से wash करेंगे wash करने के बाद next हम इस slide को अब treat कर रहे हूं वो 95% alcohol से जहां से समझेगा अब हम 30 second के लिए हैं पर 95% alcohol में डालेंगे और जैसे ही 95% alcohol से हम treat करेंगे और slide को उसके बाद में जब inspect करेंगे observation उसका करेंगे तो दो बेक्टिरिया जो gram positive हमने माने हैं वो तो blue color के होंगे बड़ जो 2 gram negative bacteria था वो decolorize होगे हैं decolorize in the sense कि crystal violet का जो color था वो fed off हो गया है अब इस slide को हम दूसरे डाई के साथ treat करेंगे दूसरी डाई हमारे पास है सेफरानी जो एक red color की डाई है जैसे इसके साथ treat करेंगे तो जिन बेक्टिरिया का decolorization हुआ था जिन का color fed हुआ था वो बेक्टिरिया अब इस डाई से stain हो जाएंगे और वो red color के दिखेंगे बोले तो final जब presentation होगा slide का तो दो बेक्टिरिया आपको blue color के दिखेंगे दो दिखेंगे red color के और जो blue color के बेक्टिरिया है वो gram positive Christian ने बोला और जो red color के बेक्टिरिया है वो gram negative Christian ने बोला अब यहाँ पर main की point है जो आपको ध्यान रखना है कि gram negative बेक्टिरिया जो पहले तो colorize हो गये थे crystal violet से बट वो de colorize क्यों हुए जबकि gram positive de colorize नहीं हुए ठीक है तो यह ऐसा क्यों हुआ तो इसके पीछे जो कारण है वो आप screen पर देख पाएंगे कि आपके सामने दो बेक् ग्लाइकन cell wall होने की वज़े से जैसे ही alcohol में डालेंगे यह crystal violet और iodine का complex उससे भार आ जाएगा जिस वज़े से decolorize हो गया और जैसे ही इसको हम सैफ्रानिन जो दूसरी dye हमने काम में लिए उसके अंदर जैसे ही डालेंगे तो यह dye उसके अंदर चली जाएगे क्योंकि खाल सेकेंड के लिए उसके बाद में हमने iodine डाला है 60 सेकेंड के लिए जो bond बनाएगा दोनोंगा उसके बाद हमने alcohol के साथ इसको decolorizing agent की तरह काम में लिया है और gram negative bacteria decolorize होगे जबकि positive अभी भी blue color के उसके बाद secondary dye और इसको counter strain भी हम बोल सकने है जो हमने सेफ्रानिन काम में ल चुक है crystal oilet और gram negative की cell खाली ती उसमें चला गया है सेफ्रानिन इसलिए final presentation में जो blue color के दिख रहे हैं वो gram positive bacteria और जो red color के दिख रहे हैं वो gram negative bacteria यदि आपको इन bacteria's की structure से related या in concept में कोई भी problem है कि आपको लगता है एक decolorize यही क्यों हुआ वैसे तो मैंने इसका region बताने की क process की है और भी कोई चीज की acid fast restraining के बारे में बताओ या और भी कुछ है तो आप comment करके जरूर पताए हम definitely दूसरा वीडियो इसके उपर लेके आएंगे ऐसे ही और वीडियो के लिए subscribe किजिए टी एसल तरुन सेनी लेक्चर्स जैहिए